Hello guys, welcome back to my channel Equity Star. Guys आज की इस वीडियो में मैं आप लोग से बात करने वाला हूं। सबसे पहले यहां पे मैं banknifty और निफ्टी के एनालिसिस के बारे में बताने वाला हूं और साथ में ये देखेंगे हम लोग कि आज जो मार्केट का मोमेंटम रहा है, आज भी कहीं ना कहीं एक अगेंस्ट डायरेक्शन में ही banknifty और निफ्टी दोनों का मोमेंटम रहा है। खास करके banknifty क्या हुआ, एक रेंज में ओपन हुआ था जो रेंज प्रीवियस डे क्लोज किया था, राइट। और निफ्टी क्या किया, गैप अप ओपन होने के बाद जो रेंज रेसिस्टेंट मैंने बताया था उसके ऊपर क्लोज हुआ और वहां से बैक डाउन करके वो नीचे क्रॉसिंग किया, राइट। इस चीज को अभी हम लोग लाइव देखेंगे चार्ट में तो समझ में आएगा कि परफेक्टली मैं आप लोग को कहना क्या चाह रहा हूं। और यहाँ पे banknifty का जो मोमेंटम हम लोग को एक one sided one way up direction में मिला था, उसके बाद मार्केट फिर फ्लैक्चुएट होकर जो बहुत बड़ा क्रैश डाउन के तरीका से एक तरीका से मूवमेंट किया था, डाउनफॉल, मतलब उसको एक पैनिक डाउनफॉल बोल सकते हैं, जो इंस्टीट्यूशनल वहां पे सेलर्स आते हैं, राइट। इस टाइप का कंडीशन आज हम लोग को देखने को मिला है। अब यहाँ पे हम लोग को देखना है कि banknifty क्या ये फॉल डाउन को कंटिन्यू रखता है या फिर इसको अपसाइड के मोमेंट में कोई कंटिन्यू करता है। तो इस चीज को देखने के लिए प्रॉपर लेवल, प्रॉपर लॉजिक, सारी चीजों को गाइस इस वीडियो में हम लोग डिटेल में देखने वाले हैं। तो आइए टू द पॉइंट चलते हैं। अगर इस चैनल में आप लोग न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और गाइज बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि आने वाली वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। सीधा टू द पॉइंट चलते हैं, देखते हैं कि आज का कहानी क्या है। यहाँ पे देखिए गाइस, जहां तक banknifty का सवाल है तो प्रीवियस डे ही मैंने आप लोग को बताया था कि कंटिन्यू ये वाली चैनल को फॉलो करते हुए मार्केट आ रहा था, राइट। उसके बाद मार्केट यहाँ पे थोड़ा बहुत जो है प्रीवियस डे ही मैंने बोला था कि ये सस्टेन नहीं कर पाया और इसी रेंज में जो है ना मार्केट मूवमेंट किया है होल डे। लेकिन आज क्या किया, कहीं ना कहीं एक यहाँ पे इंडिकेशन मिल चुका था जब ये लॉन्ग टाइम फ्रेम में इस चैनल को ब्रेकआउट दिया था, तो कहीं ना कहीं मार्केट यहाँ से एक अपसाइड का मोमेंटम के लिए रेडी हो रहा था। लेकिन मार्केट कल भी यहाँ पे सस्टेन नहीं किया, सेम एज इट इज वैसा ही एक चैनल फॉर्मेशन किया। यहाँ पे गाइज इस तरीका का जो चैनल फॉर्मेशन किया था प्रीवियस डे भी मार्केट देखिए उतना बड़ा अगर डाउनफॉल जाना होता तो ये रेंज सपोर्ट को डाउनफॉल करके ये इसके नीचे चला गया होता, लेकिन यहाँ पे मार्केट सस्टेन कर रहा है। मतलब कहीं ना कहीं एक इंडिकेशन है कि मार्केट जो अप ट्रेंड लगा के आ रहा था, तीन दिन का ये चैनल को ब्रेकआउट दिया था, कहीं ना कहीं मार्केट यहाँ से अप साइड का मोमेंटम देना चाह रहा था, राइट। लेकिन ऐसा हुआ नहीं। आज देखिए क्या हुआ कि मार्केट इस रेंज रेसिस्टेंट को जो यहाँ पे 480 है, ये काफी क्रिटिकल था, मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बताया हुआ था। मार्केट इस रेंज के बीच में ओपन हुआ और यहाँ से काफी ज्यादा एक कैंडल, ऐसा कैंडल बियरिश इंगल्फिंग कैंडल स्टिक बोल सकते हैं, जो काफी ज्यादा वॉल्यूम था सेलर्स का। उसके बाद मार्केट फिर से यहाँ पे कंटिन्यू अपना सेलिंग प्रेशर नहीं रखा, यहाँ पे सारे सेलर्स निकल गए और बायर्स यहाँ पे धीरे धीरे एक्टिवेट होने लगा। और मैंने जैसा ही बताया था आपको कि 480 के ऊपर अगर मार्केट सस्टेन करता है तो आप लोग को ये वाला फर्स्ट टारगेट और ये वाला सेकंड टारगेट, मैंने ऑलरेडी ये चीज गाइज आप लोग को बता चुका हूं वीडियो में, प्रीवियस डे के एनालिसिस वीडियो में। अगर नहीं देखे हैं तो पहले देखिए, आपको रूबरू ऐसा ही देखने को मिलेगा जैसा मैं बोल रहा हूं। और मार्केट भी उसी तरीका से रिएक्ट किया है।
यहाँ पे जैसे क्रॉस किया और सस्टेन किया, आप देखिए सर्टेनली यहाँ तक का टारगेट एग्जैक्ट मेरे लेवल पे ही 840 एग्जैक्टली, और यहाँ से ही मार्केट फिर से रिवर्स दिया। और ये जो आप देख रहे हैं रेड कैंडल का यहाँ पे बहुत बड़ा लाइन गाइज, ये पैनिक सेलिंग है, इंस्टीट्यूशनल सेलिंग यहाँ पे आया हुआ है। और जब आप हम बात करें यहाँ पे इस लेवल से जहाँ से मार्केट रिजेक्ट किया, इसको मैं छोटा करूँ तो आप लोग को एग्जैक्टली गाइज यहाँ पे देखेगा इसी लेवल से, इसी लेवल से मार्केट एक चैनल फॉर्मेशन करके डाउनफॉल आया था और सेम लेवल पे जब मार्केट आया तो यहां से ये इसीलिए पैनिक सेलिंग हो गया, राइट। कंडीशन ये आप समझ गए कि क्यों हुआ, इसका रीजन क्या था सेलिंग का। अब दूसरा कंडीशन हम लोग देखते हैं कि मार्केट कल के अकॉर्डिंग अगर ये ओपन होता है, मार्केट अभी हाल फिलहाल में यहां पे ओपन हुआ है, क्लोज हुआ है, राइट। अब यहां पे दो कंडीशन होगा, या तो ये जो सेलर्स काफी एक्टिवली यहां पे एक्टिव हुआ है, ये सेलर्स अभी निकला नहीं होगा मार्केट से, राइट। खास करके अगर मार्केट यहां पे सस्टेन कर जाता तो हम लोग यहीं पे 390 लेवल का वेट करते क्रॉस डाउन होने का, लेकिन इसको करके मार्केट फिर से इसी लेवल में आ गया है, इसी रेंज में आ गया, देख रहे हैं ये रेंज काफी क्रिटिकल है। और कल के लिए जो लेवल होगा ये वाला रेंज सपोर्ट काफी इंपॉर्टेंट होगा, ये 38,035 और ये 100, ये दोनों रेंज सपोर्ट है। जब तक मार्केट कोई रेड कैंडल के साथ एक प्रेशर के साथ यहाँ पे क्लोजिंग नहीं करता है तो हम लोग सेलिंग नहीं करेंगे। और अगर इस टाइप से यहाँ पे करता है तो गाइज 1% और 2% इसके नीचे ले सकते हैं। और मैं कल के डायरेक्शन में इसमें कोई भी मेरा अपसाइड का व्यू नहीं है, कोई भी व्यू नहीं है, क्योंकि मार्केट में जितना बड़ा सेलर्स यहां पे एक्टिवेट हुआ है मुझे नहीं लगता कि मार्केट को थोड़ा बहुत भी ऊपर ले जाना चाहेगा। इतना ज्यादा प्रेशर के साथ तो मार्केट कहीं ना कहीं यहां पे इसको ब्रेक डाउन करके नीचे जाना चाहिए। सेम एज इट इज यही लेवल रहेगा इंपॉर्टेंट, और ऊपर के लिए मुझे ज्यादा उम्मीद नहीं है कि मार्केट जाना चाहिए। तो देखते हैं कल अगर ऊपर के ऐसे ये दोनों लेवल जो तीन लेवल है same as it is market को यही लेवल फॉलो करना है, क्योंकि यहां पे कोई बड़ा मोमेंटम नहीं हुआ है, राइट। तो बड़ा मोमेंटम नहीं हुआ तो हम लोग को यही लेवल ऊपर के लिए कंसीडर करना है। अगर यहां से कंटिन्यू नीचे के डायरेक्शन में रखता है तो ये वाली 38,035 एज ए सेफ ट्रेडर और एज ए प्रोफेशनल ट्रेडर हम लोग को यहीं पे सेल साइड में एंट्री लेना है, राइट। ये सारी चीजें आप लोग को लॉजिक के साथ सारे लेवल समझ में आ गया होगा। इसके बाद गाइज अगर मैं निफ्टी की बात करूं तो निफ्टी देखिए थोड़ा सा अगेंस्ट रहा था आज BankNifty का, वो भी मैं आप लोग को यहां पे क्लियर करना चाहूंगा। सबसे पहले बता दूं कि ये जो बॉक्स बनाया हुआ था, जो मैं आप लोग को बताया था कि BOX STRATEGY, गाइज देखिए BOX STRATEGY को अगर एज ए नॉर्मली यहां पे ओपन होके मार्केट यहीं पे अगर ऐसे क्रॉस करता तो, तो मेरा यहां पे बाइंग एक्टिवेट हो जाता। लेकिन क्या हुआ, यहां पे रेड कैंडल इंडिकेशन है कि मार्केट यहां पे ओपन हुआ, राइट। इसको बोलेंगे गैप अप, मतलब मार्केट क्लोजिंग यहां पे है, ओपन यहां पे हो रहा है, इसको गैप अप बोलेंगे, इतना गैप क्रिएट किया। उसके बाद देखिए मैंने कितनी बार एनालिसिस में बोला है, वही चीज मैं आज फिर बोल रहा हूं। मार्केट अगर कोई लेवल के, जैसे खास करके रेसिस्टेंट लेवल के ऊपर ओपन होता है और इसके नीचे क्लोजिंग करता है तो मार्केट यहां से एक इंडिकेशन देता है सेल साइड में जाने का। और एग्जैक्टली देखिए वैसा ही हुआ है, यहां पे ओपन हुआ, फर्स्ट कैंडल डोजी बना दिया, सेकंड कैंडल काफी ज्यादा एक्टिव, एक्टिवली यहां पे सेलर्स एक्टिवेट हुआ और इसके नीचे आ ही गया वॉल्यूम के साथ, और वहां से कंटिन्यू देखिए मार्केट नीचे ही आ रहा है, राइट।
सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात था कि ये वाला जो रेंज देख रहे हैं, मार्केट आके इसी रेंज में यहाँ पे सस्टेन किया और बार बार मार्केट यहाँ से देखिए इन्वर्टेड हैमर, ये जो हैमर है देखिए ये हैमर बनाया हुआ है, उसके बाद डोजी बनाया हुआ है, फिर से हैमर बनाया हुआ है। अगर मैं बात करूं तो कहीं ना कहीं इस रेंज में मार्केट सस्टेन कर रहा है और यहां भी देखिए एक बॉक्स फॉर्मेशन कर रहा है, आप लोग को दिख रहा होगा। और बॉक्स फॉर्मेशन के अकॉर्डिंग जब ये वाली कैंडल एक अपसाइड का मोमेंटम दिया तो यहां से कंटिन्यू मार्केट अपसाइड गया। और सबसे इंपॉर्टेंट बात की यहां पर जो एक लेवल था, अगर इसको हम डबल टॉप भी कंसीडर करें या एम पैटर्न कंसीडर करें, गाइज एम पैटर्न का भी स्ट्रेटजी ऑलरेडी मेरे यूट्यूब चैनल पर बना हुआ है, उसको जरूर देखिए, मैं उतना डिटेल यहां पे नहीं दे सकता। यहां पे एग्जैक्टली इसी लेवल से सेकंड टाइम जब मार्केट रिजेक्ट किया 320 से, तो देखिए मार्केट में एक शानदार डाउनफॉल देखने को मिला और ये डाउनफॉल एक पैनिक सेलिंग था। और यहां पे इतना बड़ा डाउनफॉल का रीजन एक और था गाइस, जब यहीं पे एक सप्लाई जोन में सेलर्स काफी एक्टिवली एक्टिवेट हुआ, क्योंकि यहां पे देखिए ये वाला जितना बड़ा कैंडल है ना, इसका मतलब है कि इतना ही ज्यादा सेलर्स यहां पे एक्टिवेट हुआ और वो निकला नहीं है। कहीं ना कहीं मार्केट में यहां पे कोई भी एक ऐसा स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल नहीं देखेंगे जो मार्केट में बहुत ज्यादा बायर्स को इंडिकेट करता हो, राइट। तो कहीं ना कहीं मतलब यहां पे छोटा-छोटा कैंडल बन रहा है, मतलब सेलर्स का काफी ज्यादा प्रेशर है यहां पे। और साथ में जब लास्टली मार्केट यहां से डाउनफॉल जाना शुरू हुआ, यहां पे इस लेवल के 240 जो लेवल देख रहे हैं, इसी लेवल से गाइज यहां पे मार्केट काफी ज्यादा मतलब स्ट्रोंगली यहां से गिरना शुरू हुआ। और यहां पे banknifty और निफ्टी दोनों का जो है मतलब डायरेक्शन जो है सेम था और यहां पे सेलिंग प्रेशर और ज्यादा बढ़ गया। अभी जो मार्केट का क्लोजिंग है वो कहीं ना कहीं ये 140 जो रेंज सपोर्ट है गाइज, इसके नीचे आके क्लोज हो चुका है। तो अभी इस रेंज में मार्केट का क्लोजिंग है, तो हमको फोकस करना है अब इस लेवल को जो नीचे वाला है 18,077, क्योंकि मार्केट का अभी स्टे जो किया है वो इस लेवल में है। तो जैसे मार्केट एज ए नॉर्मली यहाँ पे ओपन होता है और ये कहीं ना कहीं अगर ये ऊपर के डायरेक्शन में जाता है तो हम लोग को वेट करना होगा 170। इस लेवल को अगर ऊपर करता है तो यहाँ पे एक्सपीरियंस ट्रेडर या फिर सेफ ट्रेडर एक छोटे मोटे प्रॉफिट के लिए जा सकते हैं, क्योंकि गाइज ये वाला जो आप रेंज देख रहे हैं ना, ये रेंज काफी इंपॉर्टेंट है। तो बड़ा मूवमेंट अगर हम एक्सपेक्ट करें तो हम जब तक इस लेवल को ऊपर क्रॉस अप नहीं करता 320 को, तो हम लोग यहाँ पे बड़ा मूवमेंट कभी भी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं। और साथ में यहाँ पे अगर मार्केट एज ए नॉर्मली यहीं पे ओपन होके और ये 18,077 को नीचे विथ रेड कैंडल कंटिन्यू करता है, यहाँ पे क्लोजिंग करता है, तो गाइज यहाँ से हम लोग 1% और 2% इसके नीचे ले सकते हैं। तो यही दोनों लेवल रहेगा और इसके पीछे लॉजिक क्या था मैंने आप लोगों को ऑलरेडी एक्सप्लेन किया। तो गाइज वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात की आज के लिए कि अगर अभी तक आप मेरे फ्री टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो गाइज वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप लोग जरूर ज्वाइन करें। और आप लोग अगर रियली में ज्वाइन नहीं किया है तो गाइज वहां पे बहुत बड़े चीज आप लोग मिस कर रहे हैं, जहां पे मैं फ्री में डेली बेसिस पे अपना व्यूज और लेवल काफी सारी चीजें मैं अपडेट करता हूं मार्केट से रिलेटेड, वो आप लोग के लर्निंग के लिए, आप लोग के एनालिसिस के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और दूसरी बात है, अगर आप मेरे प्रीमियम सपोर्ट ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो गाइज उसके लिए मेरे दिए गए लिंक से डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं और मेरे प्रीमियम सपोर्ट ग्रुप में लाइफ टाइम के लिए आप ऐड हो सकते हैं, वो भी फ्री में।
तो सारी चीज़ें यहाँ पे फ्री है, कोई चार्जेज नहीं है। तो इस चीज़ का बेनिफिट्स लीजिए गाइज, खास करके उन लोगों के लिए जिसके पास कैपिटल बहुत कम है और जो बिगनर्स हैं मार्केट को बिल्कुल समझ नहीं पाते हैं। तो गाइज यहाँ पे बहुत ही ईजी तरीका से मार्केट से बहुत ज़्यादा पैसा बनाए जा सकते हैं। बस आप लोग को एक सही मेंटर और सही गाइडलाइन की जरूरत है, वो चीज़ आप कर सकते हैं। तो गाइज आज का ये वीडियो आप लोग को कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताएं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा। गाइज वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं इसी तरह एक नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for your love and support.